Friend welcome to my channel. आज हम बात करने वाले हैं केंद्रीय नमक व समुद्री रसायन अनुसंधान संस्थान वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद में वैकेंसी निकल के आ रही है। ये बहुत अच्छी वैकेंसी और यहाँ पे बहुत अच्छी आप लोगों को सैलरी मिलने वाली है। ठीक है, तो वीडियो में पूरा चीज़ जानने के लिए, फॉर्म फीस जानने के लिए, एलिजिबिलिटी जानने के लिए, एग्ज़ाम डेट जानने के लिए, यानी कब से कब तक आप लोग फॉर्म भर सकते हैं, सारा चीज़ जानने के लिए वीडियो को पूरा देखते रहे। अगर आप लोगों ने इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि आपके पास हर छोटी बड़ी अपडेट पहुंचती रहे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड ये है इसका Official notification. इसमें हम बात करने वाले हैं कौन कौन सी पोस्ट है। मैं खास के ITI वाले पोस्ट पे ज़्यादा फोकस करके बताऊंगा। तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे पहला नंबर का जो पोस्ट है टेक्निकल असिस्टेंट के लिए, तो इसमें कितना वैकेंसी है, तो इसमें कुल वैकेंसी की संख्या आप लोगों को 4 है। ठीक है, आपका जो सैलरी मिलने वाला है लेवल 6 का, और आप लोगों को 49,188 रुपया सैलरी है और 28 साल एज है। उसके बाद टेक्नीशियन के लिए 2 पोस्ट है, यहाँ पे लेवल 2 का सैलरी दिया जा रहा है और 27,520 रुपये आप लोग का सैलरी बनने वाला है और 28 साल इसमें भी एज लिमिट है, अपर एज लिमिट है। ठीक है, अगर यहाँ से थोड़ा सा नीचे चले तो आप लोग को यहाँ पे क्वालिफिकेशन, यहाँ पे सारा चीज़ डिटेल में मिल जाता है। तो यहाँ पे पोस्ट का नेम है क्या, टेक्निकल असिस्टेंट। ठीक है, तो टेक्निकल असिस्टेंट के लिए यहाँ पे एक पोस्ट रखा गया है। इसमें फर्स्ट क्लास BSc मांगा गया है, फर्स्ट क्लास BSc चाहिए और 1 ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए, 1 ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए। केमिकल मैन्युफैक्चरिंग में 1 ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए, या तो 1 ईयर का एक्सपीरियंस आप लोगों को केमिकल एनालिसिस में है तो भी आप लोगों का तब भी फॉर्म भर सकते हैं। ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे आपका जॉब डिस्क्रिप्शन दिया गया है, आप लोग इसको देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे एज लिमिट और यहाँ पे सैलरी दिया हुआ है। ठीक है, और यहाँ से थोड़ा सा नीचे चले तो एक और पोस्ट है, किसके लिए, तो टेक्निकल असिस्टेंट के लिए। इसमें भी आप लोगों का क्या, तो लेवल 6 का सैलरी मिलने वाला है। First class diploma in computer engineering में होना चाहिए। ठीक है, और उसके बाद आप लोगों के पास computer networking last 3 year full time diploma, या तो ये होना चाहिए, 3 ईयर डिप्लोमा होना चाहिए कंप्यूटर नेटवर्किंग में, या आप लोगों के पास क्या होना चाहिए, तो 2 year full time duration in case of later admission in diploma course, 2 year का डिप्लोमा होना चाहिए और 2 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए IT sector में। अगर आप लोगों के पास 3 साल का फुल टाइम डिप्लोमा है तो भी आप आप लोग फॉर्म भर सकते हैं, या तो 2 ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए और 2 ईयर का IT sector में एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, तब आप फॉर्म भर सकते हैं। इसमें भी आप लोगों का कितना 28 साल का एज रखा गया और सैलरी आप लोग को दिया जा रहा है 49,188 रुपया। आप लोगों का एज रिलैक्सेशन मिलेगा जो जैसे मिलते आ रहा है। उसके बाद यहाँ पे फिर एक और टेक्निकल असिस्टेंट के लिए है, तो यहाँ पे भी सारा चीज़ सेम ही है और सिर्फ यहाँ पे आप लोग देख लीजिए एक सीट है लेवल 6, इसमें BSc मांगा गया है और यहाँ पे 28 साल वही एज मैक्सिमम एज, यहाँ पे सैलरी और यहाँ पे वर्क एक्सपीरियंस के बारे में बताया गया है। उसके बाद थोड़ा सा नीचे चलो तो यहाँ पे फिर क्या आ गया, टेक्निकल असिस्टेंट, इस यहाँ पे सिविल वाले के लिए, टेक्निकल असिस्टेंट सिविल वाले के लिए। उसके बाद टेक्नीशियन के लिए यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे टेक्नीशियन की बात करें हम तो यहाँ पे एक पोस्ट है, लेवल 2 का सैलरी है और क्लास 10th standard यानी क्लास 10th में कम से कम आपका 55% मार्क्स होना चाहिए और उसमें आपके पास साइंस होना चाहिए, ठीक है। आपके पास ITI का सर्टिफिकेट होना चाहिए, या तो वो SCVT से हो या तो NCVT से। यहाँ पे लिख दिया है नेशनल या स्टेट ट्रेड सर्टिफिकेट, ठीक है। और अगर आप लोगों के पास ITI नहीं है तो आप लोगों को 2 ईयर फुल टाइम एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगर आपके पास 2 साल का एक्सपीरियंस है फिर भी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे जॉब डिस्क्रिप्शन दिया है, यहाँ पे एज लिमिट मैक्सिमम 28 साल है। आप लोगों का सैलरी जो बढ़ने वाला है वो 27,520 रुपया बढ़ने वाला है। बहुत अच्छा सैलरी यहाँ पे भी आप लोग को मिल रहा है। और नेक्स्ट पोस्ट की बात करें 6वें नंबर, तो ये है टेक्नीशियन के लिए, इसमें भी एक पोस्ट है, इसमें भी लेवल 2 का सैलरी दिया जा रहा है। उसके बाद यहाँ पे आपका भी 10th standard होना चाहिए और इसमें भी साइंस चाहिए 10th में और 55% से प्लस मार्क्स होना चाहिए और ITI होना चाहिए, ठीक है, SCVT या NCVT से। अगर नहीं है तो 2 ईयर फुल टाइम आप लोगों के पास क्या होना चाहिए, तो एक्सपीरियंस होना चाहिए किसमें, computer operator and assistant programming COPA में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों का क्या दिया है, तो जॉब के बारे में दिया है, क्या क्या जॉब है, ठीक है। देखिए जो 5 नंबर का पोस्ट था, 5 नंबर का ये वाला, इसमें इंस्ट्रूमेंटेशन में आप लोगों का ITI मांगा गया है। चलिए नीचे चलते और नीचे चलते और यहाँ पे उसके बाद आप लोग देख सकते हैं इतना ही पोस्ट था और पोस्ट ख़त्म हो गया। अब यहाँ से थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करके आते हैं तो यहाँ पे आप लोग का सिलेबस दिया हुआ है, आप लोग सिलेबस देख लीजिएगा आराम से, नहीं तो सिलेबस पे आप लोगों को वीडियो चाहिए तो कमेंट कीजिएगा, मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा। नहीं तो आप लोग मैं इस PDF का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वैसे दे दूंगा, आप लोग वहां से भी जाके डाउनलोड कर सकते हैं PDF और पढ़ सकते हैं। यहाँ पे how to apply का ऑप्शन है, तो ये पढ़ लीजिएगा आप लोग फॉर्म अप्लाई करने से पहले। देखिए यहाँ पे अगर हम फॉर्म फीस की बात करें तो आप लोग का फॉर्म फीस कितना रहने वाला है, तो 100 रुपया फॉर्म फीस रहने वाला है। और ये जो फॉर्म है वो ऑफलाइन है, तो आप लोगों को CSMCRI के नाम से, इस नाम से डिमांड ड्राफ्ट बनाना है, DD बना के भेजना है, ठीक है। तो इसका हम एप्लीकेशन फॉर्म आप लोग को दिखा दे तो आप लोग यहाँ पे देखिए इसका एप्लीकेशन फॉर्म यह है, दोनों चीज़ एक ही में अटैच है, एप्लीकेशन फॉर्म और नोटिफिकेशन। तो यह है इसका एप्लीकेशन फॉर्म। अगर एप्लीकेशन फॉर्म कैसे भरना है इस पर भी वीडियो चाहिए तो मैं वो भी बना दूंगा, आप लोग कमेंट कीजिएगा, ठीक है। ये वीडियो बहुत लंबा होता जा रहा है, आप लोगों को फॉर्म इस पते पे भेजना है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ ऊपर में ये पता, इस पे आप लोग को एप्लीकेशन फॉर्म भेज देना है। तो thank you for watching this my video. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। इसी तरह के वीडियो से अपडेटेड रहने के लिए नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाइएगा। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।